जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। defence update bharat पर आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, अब हमारे राफेल एयरक्राफ्ट जो कि एक फोर्थ प्लस जनरेशन एयरक्राफ्ट है, ये चाइना के J twenty fifth plus generation aircraft से कहीं बेहतर है। जी हाँ, बेहतर नहीं, राफेल जे ट्वेंटी को डॉग फाइट में हरा सकता है। ये कैसे संभव है, चलिए डिटेल्स में जान लेते हैं। सो फ्रेंड्स, हाल ही में हमारे भारत को डेजल्ट एविएशन फ्रांसीसी कंपनी की तरफ से दस F four configuration Rafale fighter jet provide किया जाएगा। जी हाँ, तीस मार्च को फ्रांस के तरफ से दस में से तीन राफेल एयरक्राफ्ट को डायरेक्ट भारत तक डिलीवरी किया गया और सेवन एयरक्राफ्ट हमें अगले महीने की दूसरी छः माही में फ्रांस कंपनी डेजल्ट एविएशन की तरफ से डिलीवरी कर दी जाएगी। इसे मिलाकर हमारे इंडियन एयरफोर्स, भारतीय एयरफोर्स के पास टोटल इक्कीस ट्वेंटी वन राफेल एयरक्राफ्ट को ऑपरेट किया जाएगा, जो कि फुल्ली एक स्क्वाड्रन राफेल फील्ड के साथ तीन ट्रेनर एयरक्राफ्ट शामिल रहेंगे। और हमें पता है कि यह हमारे भारत का सबसे एडवांस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट है, जो कि F four configuration fourth plus generation Rafale aircraft है, जो कि अब दुनिया के सबसे एडवांस्ड एयरक्राफ्ट में से ये राफेल एयरक्राफ्ट एक है। और अब चाइनीज एयरक्राफ्ट में से सबसे एडवांस्ड एयरक्राफ्ट जिसे हम कहते हैं वो जे ट्वेंटी चेंगडू एयरक्राफ्ट है, जो कि एक fifth plus generation aircraft China ऐसा ही मानता है। मतलब इसमें स्टील्थ फीचर जरूर होगा, साथ साथ बहुत ही पावरफुल इंजन और राडार वेपन सिस्टम से लेस होगा। ये चाइनीज चेंगडू जे ट्वेंटी के मैन्युफैक्चरर के तरफ से कहा जा रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पर बाजी हमारे राफेल के तरफ पलट जाता है। जी हाँ, हमारे एयरफोर्स का ये कहना है कि हमारे fourth plus generation Rafale aircraft Chengdu J twenty से कई मायनों में बेहतर है। हालांकि चाइनीज एयरक्राफ्ट स्टील्थ फीचर के मामले में राफेल एयरक्राफ्ट से बेहतर है, लेकिन हमारे एयरफोर्स के विशेषज्ञों का ये कहना है कि जे ट्वेंटी की स्टील्थ फीचर बेहतर है माना जाता है, लेकिन इसकी जे ट्वेंटी की वेपन सिस्टम हथियार प्रणाली क्षमताओं का हमारे फोर्थ प्लस जनरेशन एयरक्राफ्ट से कोई मेल नहीं है। जी हाँ, हमारे विशेषज्ञों का ये मानना है कि Chinese Russian S U thirty five aircraft के लिए जा रहा है। ये डिसीजन ये बताता है कि जे ट्वेंटी की एयर कैपेबिलिटीज राफेल के बराबर नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर हमारे राफेल फाइटर जेट चार फोर मिसाइलों के साथ सुपरचार्ज करने की क्षमता रखता है। जी हाँ, साथ साथ स्टील्थ फीचर्स के साथ राफेल फाइटर जेट को एस यू थर्टी फाइव से भी काफ़ी अधिक शक्तिशाली माना जाता है। फीचर्स के मामले, स्टील्थ फीचर्स के मामले में राफेल से जे ट्वेंटी थोड़ा आगे है, लेकिन इंजन के मामले में जे ट्वेंटी एस यू थर्टी के समान इंजन का उपयोग करता है। लेकिन राफेल का इंजन विश्वसनीयता, दीर्घायु और रखरखाव में बेहतर और आगे है। राफेल की लड़ाकू क्षमता जे ट्वेंटी से बहुत ही बेहतर है। राफेल अपने वजन से वन पॉइंट फाइव गुना अधिक भार वेट उठाने में सक्षम है, जिसे यह जे ट्वेंटी से अधिक गोला बारूद ले जा सकता है।
राफेल और जे ट्वेंटी के बीच सबसे बड़ा अंतर इसकी मतलब राफेल की ओमिनी रोल कैपेबिलिटीज। जी हाँ, जो ये राफेल फाइटर को कम टाइम में कम से कम चार मिशन पर बाहर जाने की अनुमति देता है, मतलब जा सकता है। वहीं दूसरी ओर सो फ्रेंड्स, इसी तरह लेटेस्ट Defence Update देखने के लिए Defence Update bharat को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइए, ऑल पर प्रेस कीजिए। दूसरी ओर जे ट्वेंटी कोई एक मिशन को एक बार में पूरा करने में सक्षम नहीं है। जी हाँ, एक और अंतर ये दोनों का लड़ाई का अनुभव। जी हाँ, डिपेंड करता है। ये स्पेशली एक बड़ी बात होता है क्योंकि क्योंकि फ्रेंड्स नए और पुराने खिलाड़ी में थोड़ा अंतर रहता है। जी हाँ, मतलब हमारे राफेल एयरक्राफ्ट एक बहुत ही अनुभवी एयरक्राफ्ट है जिसका उपयोग लीबिया, अफगानिस्तान और सीरिया में युद्ध अभियानों में किया गया था। जे ट्वेंटी के पास ऐसा कोई एक्सपीरियंस अनुभव नहीं है। अंतिम में राफेल, हमारे राफेल एयरक्राफ्ट को जे ट्वेंटी के खिलाफ हमर, मीटियोर, मिका और स्काल्प मिसाइल सहित ये जे ट्वेंटी पर आसमान और सुपरियोरिटी श्रेष्ठता पर प्रभुत्व डोमिनेंस प्रदान करता है, जबकि हमारे मीटियोर मिसाइल का रेंज डेढ़ सौ किलोमीटर तक होता है, जो एयर टू एयर वेरिएंट है, हवा से हवा मार करने वाली मिसाइल होता है। स्काल्प 200 किलोमीटर की टारगेट रेंज रखता है। ये एक लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल है। ये दोनों मिसाइल वायु और जमीन पर लक्ष्य के खिलाफ गहरे हमले कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स जे ट्वेंटी के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि जे ट्वेंटी के स्टील्थ फीचर्स और इंजन की प्रॉब्लम्स अभी भी जारी है। और यहाँ पर जे ट्वेंटी फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए चाइना के सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स ये है कि चाइना के फॉरेन पॉलिसीज, फॉरेन रिलेशनशिप तो टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड कंट्रियों के साथ बहुत ही ख़राब है, जिसके कारण यहाँ पर रशिया से इंजन और कुछ कॉपी टेक्नोलॉजी को रिवाइव करने के बाद भी J twenty fifth plus generation aircraft Rafale की मुकाबला नहीं कर सकता है। ये तो हमारे विशेषज्ञों का मानना है, क्योंकि उन लोगों के पास टेक्नोलॉजी है, उन लोगों के पास एक्सपीरियंस है, तो इसीलिए इसे माना जा सकता है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर चाइना को और एक बड़ी झटका। जी हाँ, अभी हमारे भारत का प्रोग्राम को देखा जाए तो हमारे फिफ्थ प्लस जनरेशन एयरक्राफ्ट AMCA advance medium combat aircraft fully ninety percentage नब्बे प्रतिशत इंडिजिनस टेक्नोलॉजी स्वदेशी ज्ञान कौशल बेसिड होगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर चाइना को तो पहले से ही पता है कि हमारे भारत किसी दूसरे देश से कॉपी नहीं करता है किसी भी टेक्नोलॉजी को। और अभी हमारे पास आमका के मास प्रोडक्शन के लिए बहुत ही लंबी टाइम है। जी हाँ, आमका की मास प्रोडक्शन 2028 से शुरू किया जा सकता है, जो कि फुल्ली देसी 110 kilo newton thrust based engine, radar, stealth features, avionics electronics के साथ आएगा, जिसके लिए ये टेक्नोलॉजी को आयात और रिवाइव किया जा रहा है टीओटी के माध्यम से, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के माध्यम से, मेक इन इंडिया की माध्यम से। मतलब हमारे फ्यूचर आमका एयरक्राफ्ट के सारे टेक्नोलॉजीज का कमांड हमारे पास ही रहेगा। सो फ्रेंड्स, यह था टॉपिक। आशा करता हूँ यह टॉपिक आपको जरूर अच्छा लगा होगा। एक बड़ा कमेंट कीजिए, एक बड़ा थम्स अप दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।